हाय दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का यूट्यूब चैनल Education Guruji पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, काफ़ी दिनों से, जब से दो तीन दिन पहले रीट लेवल टू का रिजल्ट आया है, तब से मेरे पास बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि सर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आवश्यक होंगे। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि रीट लेवल टू के लिए अब जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएं तो आप ये डॉक्यूमेंट अपने साथ लेकर जाएं और क्रम संख्या भी अंकित कर लेवें। तो दोस्तों, यह है रीट 2016 ऑनलाइन आवेदन पत्र के साथ दस्तावेज निम्नानुसार प्रत्येक पृष्ठ पर क्रम संख्या अंकित करके लावें। आपको सबसे पहले जो ऑनलाइन, तो हम शुरू करते हैं, ये नॉन टीएसपी के लिए है। तो सबसे पहला है रीट 2016 ऑनलाइन आवेदन पत्र की प्रति। जो आपने आवेदन पत्र भरा था, अभी जो पिछली बार फार्म हुए थे जो एक तारीख तक चले थे, वो फार्म की फोटोकॉपी ले जानी है जो दिया था। उसके बाद में आपको उसके नीचे जो आपकी सेकेंडरी की अंक तालिका है उसको अटेस्टेड करके लगाना है, यानी दसवीं क्लास की। उसके बाद में जो दसवीं क्लास का जो प्रमाण पत्र आता है अंक तालिका के साथ में, वो लगाना है। अगर दोनों साथ में ही है तो दोनों एक ही लगा दीजिए। अगला चार नंबर पर है, आपको बारहवीं क्लास की जो मार्कशीट है उसको अटेस्टेड करके लगाना है। और इसके अलावा पाँच नंबर पर बारहवीं का जो प्रमाण पत्र है उसको भी अटेस्टेड करके लगाना है। छः नंबर पर बात करें तो आपको जो स्नातक की अंक तालिका है ग्रेजुएशन की, वो ग्रेजुएशन की अंक तालिका आपको प्रमाणित करके लगानी है। उसके बाद में स्नातक की डिग्री, जो आपको डिग्री मिली थी वो डिग्री भी आपको प्रमाणित करके लगानी है। अगर आप बीएसटीसी और ग्रेजुएशन से दे रहे हो तो आपको बीएसटीसी की अंक तालिका की प्रमाणित प्रति भी लगानी है, वो आठ नंबर पर लगानी है। बात करें अगर अगला डॉक्यूमेंट की तो बीएसटीसी का प्रमाण पत्र या डिग्री की प्रमाणित प्रति आपको लगानी है। आगे बीएसटीसी में प्रवेश दिनांक की जो प्रति है वो भी आपको लगानी है, यानी आपने जब एडमिशन लिया था तो आपको एक स्लिप दी गई थी, उस स्लिप की फोटोकॉपी आपको लगानी है। अगला ग्यारह नंबर पर जो डॉक्यूमेंट लगाना है आपको आर टेट दो हज़ार ग्यारह, बारह और दो हज़ार पंद्रह का प्रमाण पत्र की प्रमाणित प्रति लगानी है। अगर इनमें से तीनों है तो तीनों लगाना है, दो है तो दोनों और एक है तो एक लगाना है। अगला करें तो बारह नंबर पर मूल निवास प्रमाण पत्र की आपको अटेस्टेड प्रति लगानी है। तेरह नंबर पर जाति प्रमाण पत्र लगाना है आपको, चाहे आप अनुसूचित जाति से हो, अनुसूचित जनजाति से हो, अन्य पिछड़ा वर्ग से हो या विशेष पिछड़ा वर्ग से हो, उसकी प्रमाणित प्रति। और अन्य पिछड़ा वर्ग और विशेष पिछड़ा वर्ग के लिए वैध अवधि का प्रमाण पत्र आपको आवश्यक होगा। अगला है चौदह नंबर पर अगर आपका विवाह है तो विवाह पंजीयन की प्रमाण पत्र की प्रमाणित प्रति भी आपको लगानी है, अगर आपने फॉर्म भरते समय मैरिड लिखा है तो। अगला है विवाहित होने का शपथ पत्र। यदि आपका विवाह बाईस पाँच दो हज़ार छः से पूर्व हुआ है तो आपको शपथ पत्र भी लगाना होगा। अगला है अगर आप अविवाहित हैं तो अविवाहित होने की स्थिति में आपको अविवाहित होने का शपथ पत्र लगाना है। अगला है विधवा होने की स्थिति में शपथ पत्र एवं पति की मृत्यु का प्रमाण पत्र की प्रमाणित प्रति आपको लगानी है अटेस्टेड करके, यानी सभी डॉक्यूमेंट्स आपको अटेस्टेड करके लगाने हैं। अगला अठारह नंबर पे, अगर आप परित्यक्ता हैं तो न्यायालय की जो निर्णय की कॉपी है या डिग्री की प्रमाणित प्रति आपको साथ में लगानी है। उन्नीस नंबर पर अगर आपके संतान है तो संतान संबंधी शपथ पत्र भी आपको लगाना है, वो दो से ज़्यादा होने वाले रूल पर। अगला है, अगर आप भूतपूर्व सैनिक हो तो भूतपूर्व सैनिक होने की स्थिति में आपको डिस्चार्ज बुक की जो प्रति है वो भी लगवानी है। अगला है, अगर आप उत्कृष्ट खिलाड़ी हो तो उसका भी प्रमाण पत्र आपको लगाना है। अगर आप विशेष योग्यजन हो तो उसकी स्थिति में आपको विशेष योग्यजन का प्रमाण पत्र जिस भी अधिकारी से अटेस्टेड करवाना हो उस अधिकारी से अटेस्टेड करवा कर लगाना है। अगला है, आवेदक द्वारा घोषणा पत्र निर्धारित प्रारूप में विज्ञप्ति के बिंदु संख्या तेरह पॉइंट एक के अनुसार जो पढ़ लेना है और वो घोषणा पत्र देना है। और अगला है, आवेदक का शपथ पत्र यानी निर्धारित क्रम में वो भी विज्ञप्ति के बिंदु संख्या तेरह पॉइंट दो के अनुसार आपको देना है। तो दोस्तों ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको देने हैं। अगर कोई चीज़ समझ में ना आए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, तो और आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जो दस्तावेज थे जो मैंने आपको बताए, ये दस्तावेज आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान आपको ले जाने। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। जय हिंद, जय भारत।